नमस्कार नियूस ताइम्स के इस बुलिटीन में आप सभी का स्वागत है आपके साथ मैं हो त्रिप्ति विश्यो कर्मा आईए खबरों का सिलसला आप सुरू करते हैं पश्चमी सिंभुम जीला के सारंडा जंगल में सुरक्षा बलो को लंबे समय बाद मावादियो द्वारा लगाया गया 10 किलो का कीन बम मिला है कर दिया गौर्तला भोग की पिछले कई वर्सों से इस छेत्र में सुरक्षा बलो की पकड़ मश्बूत होने से मावादी गतिविधी कम हुआ था लेकिन इस केन बम के मिलने से मावादियों की सक्रियता की आसंका बढ़ गई है टोंटो प्रखंड के दोकट्टा पंचायत के बाई गुटू में रहतों की बैठक में चैंबासा के विधायक दीपक बिर्वा ने कहा कि जब तक रहतों को उनका मुआवजा और नौकरी नहीं मिलेगी कोई कॉम्प्रमाइज नहीं होगा कम्पनी प्रवंधन को रहतों का ह देना ही होगा रहिवार को बाई गुटू में आयोजित इस बैठक की अध्यक्स्ता निम्डी के मुंडा मानकींद्र बाल मुचू ने किये उन्होंने बैठक में इसीसी कंपनी द्वारा मनमाने तरीके से किये गए सिमांकन मामले पर जानकारी देते वे आवसक भी सौपा वही विधायक दीपक बिर्वान ने अंचल कारेले द्वारा दिये जांच प्रतिविदन की जानकारी दी बैठक में रैतों ने अपने हक की लड़ाई में विधायक से साथ देने का आग्रा किया जिस पर विधायक ने रैतों के हक की लड़ाई मिलकर लड़ने की बात कही लालू कुजूर को उराव समाज बरकंदास टोली का मुख्या चुना गया है चुनाव मैदान में तीन प्रत्यासी थे जिसमें सरवाधिक 222 मत हासिल कर लालू कुजूर मुख्या चुने गए 183 मत हासिल कर कुंदरू टोपो दूसरे नंबर पर आर 60 मत हासिल कर राज दो व्यक्तियों ने अपने मताधिकार का प्रयोग किया समाज के वरिष लोगों की उपस्तिती में मतों की गिंती हुई जिसमें लालो कुजूर 222 मतों के साथ विजय घोशित किये गए वह 5 साल के लिए समाज के मुख्या चुन लिए गए हैं चैंबासा सदर प्रखंड के उत्क्रमित मध्य विद्याले नीमडी के आठवी के विद्यार्थियों ने विद्याले से विदा होने से पहले पर्यावरन संरक्षन का संदीश देती हुए विद्याले प्रांगण में लगे पेड़ पौधों की सुरक्षा की लिए अपने घरो से बास लाकर घेराबंदी की कोरोना महामारी की वज़े से सरकार ने बिना परिक्षा लिये ही आठवी के विद्यार्थियों को प्रोनत करती हुए नवी कक्षा में भेजने का आदेश दिया है नवी कक्षा में जाने से पहले विद्यार्थियों ने विद्याले के पेड़ प बच्चों ने पर्यावर्न संद्रक्षन के लिए यह कदम उठाया पश्चमी सिंभुम जीला सहित पूरे जार्खन में कोरोना की मामले लगातार बढ़ रहे हैं पश्चमी सिंभुम जीला प्रसासन द्वारा कोरोना जाच का कारे भी तेज कर दिया गया है बसों की जरिये हर दिन सैकडों लोग यात्रा करते हैं इसलिए आज बस की चालकों, कंडक्टर, खलासी और एजिंटों का कोरोना जाच किया गया जीला परिवन पदाधिकारी अजय तिर्की की पहल पर चैंबासा बस टैंड में कोरोना जाच शिविर लगाया गया स्वास्त विभाग की टीम ने बारी-बारी से सभी चालक, खलासी, कंडक्टर और एजिंट की जाची इस दवरान चैंबासा के SDO, शशिंद्र कुमार बढाईक, SDPO, दिलीब खलको, सदर थाना प्रभारी, निरंजन तिवारी और बस आउनर्स एसोसिसन के लोग मौजूद रहें कि सबसे ज़्यादा आद्मियों के संपर्प में आने जाने के लिए जो सबसे ज़्यादा संपर्प में आने वाले ही हैं तो बस परिवहन के ही कोई न कोई सर्मी होते हैं और कर्मी एदी संकर्मित हो और फिर वो दूसरे के साथ संपर्प में आते हैं तो वबहावी के कि एक संकर्मन का वहाध बन सकते हैं इसलिए इनका इजो नीडमे रहा थी है वाई हम लोग जितने भी हमारे परिवन के टेपर टेपर हो खलाती हो बसेशन के अन्य सव्रत्थ गण हो जो अजेंट हो सभी का अगर हम लोग करोना ज्याँच करा लें करोना ज्याँच करने के बाद हमारे पास एक अपट डाटा करने के लिए हम लोग यही कराना चाहते हैं कि जैसा भी करोना के दूसरी लहर फैल रही है तो भाइज स्वय में भी अपने बेवहार में बदलाला जहां भी जहां भी जहां करने समाजी दूरी का पालन करें बार बार रहां को तेनी टाइच करते रहें अना वसकर मून आज इत्या भी कुल नाच हुए आज का यह जो हम लोग काच करम यह जो पूबिट चांच जो यह बस चैवासा बसी स्टैंड में हम लोग कर रहे हैं जिस्टेशली हमारे यहां जि जिसे बांग रहे हैं तो यहिन को समय हका बाता है जब कि आज का जो समय हैं जो हमारे सयवासा में अन्य जीलों के तरह यहां सब्सक्राइबंग के लिए भी थाइश सफंक्रामन में और हैं इसरेश हमारे सबस्करहों कर दका एक पन्चाइश कि जन्समारिवियर ये सभी जितने भी स्टाफ से उनका हम लोग जाच करेंगे। ये सभी जान बचाने के भरपूर प्यास किया सद आई इसमें जो भी कंड़क्टर, ट्रैवर, खलासी और एजेंट जो भी स्टाफ है। कोरोना संक्रमन की रुप्थाम को लेकर जीला प्रसासन और पुलिस की ओर से लगातार अभ्यान चलाया जा रहा है। इसी क्रम में बस स्टैंड और सहर के अन्य हिस्से में हिलमेट और मास्क जाच अभ्यान चलाया गया। इस दारान कई लोगों को COVID-19 प्रोटोकॉल का उलंगन करती वे पाई जाने पर फाइन काटा गया। COVID-19 के बढ़ते मामले को देखते हुए संकरमन की रोगठाम जाच और वैक्सिनेशन मुहीम के सुचारो संचालन के लिए उपाय। अनने मित्तल द्वारा नोडल पदाधिकारियों के प्रति न्युक्ति की गई है। उपेकास आयुक्त संदीप बक्षी को नमुना संग्र, जाच केंद्र और वैक्सिनेशन सेंटर का नोडल पदाधिकारी बनाया गया है। पूर्ती पदाधिकारी अमित कुमार को नोडल पदाधिकारी नामित किया गया है। विधिववस्ता संधारन के लिए अनुमंडल छेतरी में सभी अनुमंडल पदाधिकारी नामित किये गये हैं। और उनके साथ अन्य संबंदित पदाधिकारीों को भी दाइत्व दिया गया है। प्रखंड विकास पदाधिकारी, अंचलाधिकारी और थाना प्रभारी द्वारा जीले के चौक चौराहों और यात्री वाहनों में जाच करते हुए आम जनों को मास्क लगाने और समाजिक दूरी का पालन करने के लिए प्रिरित किया गया है। लोगों के बीच मास्क का वित्रन करते हुए 45 वर्ष से अधिक उम्र के लोगों को टिका लगवाने के लिए जागरुक किया जा रहा है। अस्या के बारे में सांसत को बताया और फिर सांसत की पहल पर गाउं में नया ट्रांसफार्मर लग गया है। रावनोमी, सरहुल और रमजान को लेकर सदर्थाना परिसर में ससिंद्र कुमार बढाईक और SDPO दिलीप खलकों की उपस्तिती में सांती समीती की बैठक हुई। इस दवरान दोनों पदाधिकारों ने शहर के लोगों से COVID-19 को लेकर सरकार द्वारा जारी गाइडलाइन का पालन करते हुए पर मनाने की अपील की। बैठक में लोगों को सरकार की गाइडलाइन्स के बारे में भी बताया गया। सदर्थाना प्रभारी निरंजन तिवारी ने शहर के लोगों से दिसा निदेश का पालन करने और सहयोग करने की अपील की। अभी के लिए बस इतना ही कुछ और खबरों के साथ हम फिर हाजिर होंगे तब तक निउस तैम्स के पूरी टीम को दीजे इजाज़त नमशकार।